अहमदाबाद और सूरत मेट्रो प्रोजेक्ट का पीएम मोदी ने शिलान्यास कर दिया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अहमदाबाद मेट्रो रेल परियोजना के चरण दूसरे और सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए भूमि पूजन किया है। यहां आपको यह भी बता दें कि इससे पहले प्रधानमंत्री ने ट्वीट किया था, जिसमें उन्होंने कहा था कि आज गुजरात के दो प्रमुख शहरी केंद्रों के लिए एक ऐतिहासिक दिन है। सूरत मेट्रो का भूमि पूजन और अहमदाबाद मेट्रो का फेज 2 का सुबह 10:30 बजे शिलान्यास होगा। शिलान्यास करते हुए मोदी ने कहा कि आज दुनिया का सबसे बड़ा health care insurance programme Bharat में चल रहा है। तेज इंटरनेट से 6 लाख गांवों को जोड़ने का विराट कार्य भी भारत में चल रहा है। यहाँ ये भी बता दें कि परसों ही कोरोना संक्रमण के विरुद्ध दुनिया का सबसे बड़ा टीकाकरण अभियान भी भारत में ही शुरू हुआ है। आज भारत आत्मविश्वास के साथ फैसले ले रहा है, उन पर तेजी से अमल भी कर रहा है। आज दुनिया की सबसे बड़ी प्रतिमा भारत में है। आज दुनिया का सबसे बड़ा अफोर्डेबल हाउसिंग प्रोग्राम भारत में चल रहा है। मोदी ने कहा कि हम में से अधिकांश ने वो दौर देखा है जब गुजरात के गांव तक ट्रेन और टैंकरों से पानी पहुंचाना पड़ता था। अब गुजरात के हर गांव तक पानी पहुंच चुका है। इतना ही नहीं, अब करीब 80% घरों में नल से जल पहुंच रहा है। गुजरात के सूखाग्रस्त क्षेत्रों को हरित करने के लिए काम किया गया है। नर्मदा का पानी अब सैकड़ों किलोमीटर दूर कच्छ तक पहुंच रहा है। जहां कभी सिंचाई की सुविधा असंभव मानी जाती थी, वहां पर भी पानी पहुंचा है। उन्होंने कहा कि बीते 6 वर्षों में देश में स्वास्थ्य सेवाओं से जुड़ी योजनाएं शुरू हुई हैं। उनका भी लाभ गुजरात को बहुत व्यापक रूप में मिल रहा है। गुजरात के शहरों के साथ ही ग्रामीण क्षेत्रों में भी बीते वर्षों में अभूतपूर्व विकास हुआ है। विशेष रूप से गांव में सड़क, बिजली और पानी की स्थिति में बीते 2 दशकों में जो सुधार आया है। आयुष्मान भारत योजना के तहत गुजरात के 21 लाख लोगों को मुफ्त इलाज मिला है। सस्ती दवाइयां देने वाले 525 से ज्यादा जन औषधि केंद्र आज गुजरात में कार्यरत हैं। प्रधानमंत्री ने कहा कि अहमदाबाद के बाद सूरत गुजरात का दूसरा बड़ा शहर है, जो मेट्रो जैसे आधुनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम से जुड़ेगा। सूरत में मेट्रो नेटवर्क एक प्रकार से पूरे शहर के महत्वपूर्ण व्यापारी केंद्र को आपस में कनेक्ट करेगा। उन्होंने कहा कि 2014 से पहले के 10 से 12 वर्ष में सिर्फ 225 किलोमीटर मेट्रो लाइन ऑपरेशनल हुई थी। वहीं बीते 6 वर्षों में 450 किलोमीटर से ज्यादा मेट्रो नेटवर्क चालू हो चुका है। उन्होंने कहा कि आज सूरत आबादी के लिहाज से एक तरफ देश का 8वां बड़ा शहर है, लेकिन दुनिया का चौथा सबसे विकसित होता शहर भी है। दुनिया के हर 10 हीरो में से 9 सूरत में तराशे जाते हैं।
पीएम मोदी ने कहा कि आज अहमदाबाद में 17,000 करोड़ रुपए से ज्यादा के इंफ्रास्ट्रक्चर का काम शुरू हो रहा है। वहीं दूसरी ओर नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी केवड़िया को देश के विभिन्न हिस्सों से जोड़ने के लिए 8 ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई है। ये ट्रेनें केवड़िया से हजरत निजामुद्दीन, रीवा, चेन्नई, वाराणसी, दादर, अहमदाबाद, प्रतापनगर को जोड़ेंगी। इसके अलावा पीएम मोदी ने केवड़िया रेलवे स्टेशन सहित गुजरात में विभिन्न रेलवे परियोजनाओं का उद्घाटन किया। बता दें कि केवड़िया में ही देश के पहले गृह मंत्री और लौह पुरुष माने जाने वाले सरदार वल्लभ भाई पटेल विशाल प्रतिमा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी है। पीएम मोदी ने कहा कि अगर कहा जाए कि रेलवे के इतिहास में पहली बार ऐसा हो रहा है जब एक साथ देश के अलग अलग कोने से एक ही जगह के लिए इतनी ट्रेनों को हरी झंडी दिखाई गई है, तो गलत ना होगा। पीएम मोदी ने कहा कि इस रेल कनेक्टिविटी का सबसे बड़ा फायदा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी देखने आने वाले पर्यटकों को तो मिलेगा ही, साथ ही ये कनेक्टिविटी केवड़िया के आदिवासी भाई बहनों का जीवन भी बदलने जा रही है। बताते चले कि अहमदाबाद और सूरत मेट्रो प्रोजेक्ट का पीएम मोदी ने शिलान्यास कर दिया है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सोमवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अहमदाबाद मेट्रो रेल परियोजना के चरण दूसरे और सूरत मेट्रो रेल परियोजना के लिए भूमि पूजन किया है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lighting.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.